पाठ 18 अनुच्छेद लेखन paragraph writing. किसी एक विषय को लेकर संक्षेप में उसके बारे में लिखना ही अनुच्छेद कहलाता है। इसमें विषय से संबंधित समस्त बातें 10-12 पंक्तियों में ही स्पष्ट रूप से लिखनी होती हैं। अनुच्छेद लेखन में यह ध्यान रखना चाहिए कि भाषा सरल, सुबोध तथा वाक्य छोटे-छोटे होने चाहिए। अनुच्छेद लेखन का प्रयोग कई विधियों से किया जाता है, जैसे एक, किसी समाचार पत्र में किसी समसामयिक विषय पर लिखना। दो, किसी के द्वारा मिले मौखिक संदेश को लिखकर देना या अपनी किसी विशेष बात को अपनी डायरी में लिखना आदि। ये सभी अनुच्छेद लेखन के अच्छे माध्यम होते हैं। समाचार पत्र के लिए मैं आपके समाचार पत्र दैनिक जागरण के माध्यम से अपने क्षेत्र इंदिरा नगर में आए दिन हो रही चोरी, छेड़छाड़ तथा चेन खींचने जैसी आपराधिक घटनाओं की ओर पुलिस अधिकारियों तथा इसके प्रति जिम्मेदार उच्चाधिकारियों का ध्यान आकर्षित करना चाहती हूँ। अपराधियों की गतिविधियों को देखने से ऐसा लगता है कि उन्हें किसी भी तरह का कोई भी भय नहीं है। वे निडर होकर अपराधों को अंजाम दे रहे हैं। अधिकारियों को इसके विषय में सूचना दी जा चुकी है, किंतु दुख की बात है कि इस तरफ उन्होंने जरा सा भी ध्यान नहीं दिया। इस बार मैं यह पत्र आपके समाचार पत्र में देकर आशा करती हूँ कि संबंधित अधिकारियों तक मेरा निवेदन पहुंचेगा और वे अनुशासनात्मक कदम अवश्य उठाएँगे। डायरी लेखन। मेरे शहर के अंबेडकर मैदान में जेमिनी सर्कस लगा था। मेरे पिताजी ने रविवार को कार्यालय में छुट्टी होने के कारण हम भाई बहनों को तथा मम्मी को सर्कस दिखाने का प्रोग्राम बनाया। हम सब, खासकर मैं और मेरी बहनें, सुबह से ही सर्कस देखने जाने के लिए बड़े ही उत्साहित थे। पिताजी हम लोगों को लेकर ठीक चार बजे ही अंबेडकर मैदान में पहुँच गए। पिताजी ने सर्कस की टिकट पहले ही ले ली थी, तो हम लोग अपनी सीट पर जाकर बैठ गए। सर्कस शुरू हुआ। पहले जोकर आया। उसने अपने अजीब गरीब व्यवहार से सबको हंसा दिया।
उसके बाद कई कलाबाज एक साथ आए और हवा में अपनी कलाबाजियाँ दिखाने लगे। उन्हें हवा में उछलते देखकर आश्चर्य भी हुआ और डर भी लग रहा था कि कहीं वह गिर ना जाएँ। उसके बाद तो हाथी, बंदर, शेर, भालू आदि जानवरों की सूझबूझ और करतब देखकर सभी ने दांतों तले उंगली दबा ली। हम लोगों ने सर्कस का भरपूर आनंद उठाया। शो के समाप्त होने के बाद हम सभी बाहर आ गए। पिताजी ने हम लोगों को आइसक्रीम खिलाई, खाना भी बाहर ही खाया और फिर खुशी खुशी घर वापस आ गए। सचमुच मेरे लिए वह दिन एक यादगार दिन बन गया। अनुच्छेद। कहा जाता है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। समाज की इकाई होने के कारण मनुष्य एक दूसरे पर निर्भर रहता है। हर व्यक्ति किसी न किसी रूप में दूसरे की सहायता अवश्य करता है। जब दो व्यक्ति साथ साथ उठते बैठते हैं और कार्य करते हैं तो उन पर एक दूसरे के व्यक्तित्व का प्रभाव निश्चित रूप से पड़ता है। आप जिस प्रकार के व्यक्ति के साथ बैठेंगे, आपके चरित्र पर वैसा ही प्रभाव पड़ेगा। अच्छे तथा सद्गुणों वाले व्यक्ति की संगति में मनुष्य अच्छा और बुरे तथा दुर्गुणों वाले व्यक्ति की संगति में मनुष्य बुरा बनता है। इसलिए संगति करने से पहले अच्छी तरह सोच विचार कर लेना चाहिए।